पिल्ला उन तोड़ना सीख रहा था, लेकिन वह अपने पंजों से उसे बहुत धीरे-धीरे खरोच रहा था, इसलिए उसने अपना मुँँ चोड़ा कर लिया और केवल एक टुकड़ा खाने के लिए रोने लगा फिर उसने उन का एक बड़ा टुकड़ा लिया और उसे हवा में फैंक दिया, कुछ ही सेकंड में उन गायब हो गया ये कैसा चल रहा है? मूल रूप से उन इकठा करना पिल्ले का काम नहीं था, वह केवल अत्यधिक लंबे बालों वाली भेडों को उनके मालिकों के पास ले जाने के लिए जिम्मेदार था, और फिर बस एक सहमी व्यक्ती की तरह व्यवहार करता था उन कतरने के लिए विशेश उपकरणों और बहुत उच्च तकनी की आवशक्ताओं की आवशक्ता होती है यह बूढे व्यक्ती के कुशल कौशल से देखा जा सकता है कि वह कई वर्षों से ऐसा कर रहा है जब उनको छील दिया जाता है तो बूढ़ा व्यक्ती इसे धीरे से हवा में भेज देगा फिर उसने स्पीड वैंड के निचले हिस्से को अपने हाथ में उठाया और उसे आगे पीछे घुमाया थोड़ी देर के बाद उन आकाश में बादलों में बदल गया जब पहाडों और मैदानों में भेड बकरिया काट दी जाएंगी तो वे काले बादल बन जाएंगे और बरसने लगेंगे इस समय बूढ़ा व्यक्ती पिल्ले के सिर पर टोपी लगाता था और फिर सूर्यास देखने के लिए एक साथ बैठ जाता था समय दिन बदिन बीटता गया और यद्यपी यह दोहराव वाला काम था फिर भी उन्हें कभी बोर्यत महसूस नहीं हुई बूढ़ा व्यक्ती समय समय पर पिल्ले को चिढ़ाता था जो उसके प्रती उसके प्यार को दर्शाता था हाला कि भोज जैसी कोई चीज नहीं है जो हमेशा के लिए चलती है और खुशी का समय हमेशा अल्पकालिक लगता है इस दिन पिल्लों ने पहले की तरह मियान्यान को इकठा किया लेकिन बूढ़ा कभी नहीं आया उसे लगा कि कुछ ठीक नहीं है और वह बेवज़ा घबरा गया पिल्ला बूढ़े आदमी के दर्वाजे पर आया और ध्यान से सूंगा की गंध अंदर हो उन्होंने दो बार फोन करने की कोशिश की लेकिन कोई जवाब नहीं मिला जब पिल्ला ने दर्वाजा खोला और अंदर चला गया तब भी उसने वही परिणाम देखा जिसकी उसे कम से कम उमीद थी बूढे आदमी का निधन हो गया है और पिल्ला का पूरा आकाश गिर गया है वह केवल असाय होकर बूढे आदमी के पास रह सकता है मुझे नहीं पता कि कितना समय बीद गया लेकिन किसी ने गिरे हुए पत्तों को साफ नहीं किया था इसलिए वे सभी अंदर चले गए अब मृत लकडी और पीली रेत में बदल गया था जो बचता है वह कांटों का जुर मुठ है चूकि किसी ने अपना उन नहीं काटा था कई दिनों से बारिश नहीं हुई थी और क्योंकि पीने के लिए पानी नहीं था सभी भेडे आखिरी जलाशाय पर इकठा हुई जो ल प्यांची का उप्योग करना नहीं जानता था वह एक बार में केवल थोड़ी मात्रा में बाल हटा सकता था और परिनाम यह हुआ कि कोई काला बादल नहीं था बस जब पिल्ला को पता नहीं था कि क्या करना है तो वास्तव में एक बालों वाली भेड उपर तैरने लगी औ मियान्यांग को दूर जाने से रोकने के लिए अपने शरीर पर दबाव डालें. पिल्ले के पास बूड़े आदमी के कमरे पर कबजा करने और उन सभी को उसमें भरने के अलावा कोई विकल्प नहीं था. मियान्यांग में बहुत सारी भेडे थी और कमरा तुरंत भर गया. उ वह इतना चिंतित था कि वह बाहर ही इधर उधर भटकता रहा अप्रत्याशित रूप से भेड वास्तव में अपने आप निकल गई. जब वह बाहर आया, तो उसके शरीर के सारे बाल कांटों से चिपक गए और पिल्ला के बगल में गिर गए एक दशमलोव एक बजे नश् क्या उच्टम स्थान पर उडान भरते समय वसंत रितू में खूब बारिश कराने का कोई तरीका नहीं है? पिल्ले ने सभी भेडों को पहाड़ी से नीचे लुटका दिया और जुन्ड में काटों के जंगल में गिर गया. उन्होंने बिना किसी प्रयास के भारी मात्रा में उनका काम पूरा. जैसे जैसे बहुत सारी उने आकाश में बढ़ती हैं, घने काले बादल धीरे धीरे आकार लेते हैं, लंबे समय से खोई हुई बारिश फिर से होती है और दुन्या में हर चीज एक नए जीवन की शुरुवात करती है. पिल्ला बुड़े आदमी का काम सं पारा छोड़ी गई हर चीज की रक्षा करता है. बुड़ा आदमी कभी नहीं गया और हमेशा उसके दिल में रहता था.